हेलो एव्रीवान आज है फ्राइडे और मैडम का तबियत आज लिटरली डाउन है जाओंगी आज होस्पिटल आज पाफे सारे डॉक्तर के पास एपॉइंटमेंट है पहले तो आज मेरा स्कैन होगा फाइनल स्कैन जो होता है तो आज हो वाला स्कैन होगा उसके बाद ऑ्रेक्टर के साथ इंसलेशन है घर आते आते हो उस परभली दूपहत तो प्रॉस ही कर सब्सक्राइब और यहां पर जो स्टील का यह बड़ा सा फ्लास्क है ना यह वाला पापा कश्मीर से लेके आये थे बहुत ही अच्छा क्वालीटी का फ्लास्क है कश्मीर जैसे ठंड में भी यह फ्लास्क में अगर आप गरम पानी रखोगे तो 48 आउर से भी ज्यादा टाइ है तो ममी जी कल से मुझे इसी में ही पानी गरम करके दे रही है कल से मैंने नॉर्मल टेंपरेचर का पानी पी ही नहीं है इस फ्लाक्स में ही गरम पानी मुझे करके दे रही है और मैं लगाता है वही पीती जारी हूँ तब जाके गले में थोड़ा सा आरम लग रहा है तो तो मरा सब साब्दाने थेको खादा कोड़ेनियों तो डॉक्तर दिखाने जारी हो एलो scan day is always exciting now I am last scanner last scanner last doctor visitor before delivery उसको को देखना है last time doctor ने बोला थे 38 weeks में जब आओगया आप scan के लिए और call बीफोर डीलिवरी वह हमारा last meeting होगा उसके बास तो direct delivery room में ही डीवरी रूम में ही और दो डाक्टर से तो लिफ में है अभी कि नीचे जाए रहे है कि नीचे जाए रहे है कि नीचे जाए है कि नीचे जाए है बड़ी मेरा हॉस्पिटल बैग जो है वह रखा है तो देखी सकते है मेरा हॉस्पिटल बैग एकदम से रखा हुआ है ईनीवेश कल तो मैं पूरी रात सोर ही नहीं पाई मेरे चेहरा और आख साहिद बता चली रहा होगा पूरा रात में जागी हुई थी तो इसको इतना जादा पेन हो रहा है और कल जैसे मैंने देखा इतना जादा पेन वह फील कर रही तो मैं भी तुरा टेंशन कर रहा था इस चीज को लेकर तो इसे लिए आज जो ऐसे भी डॉक्टर अपॉइंट्मेंट है तो शुबे सभी निकल गए मैं इन सब को बोली रही थी कि तुम लोग टेंशन मत करो यह मेरा लेबर पेन नहीं है देखिए वैसे लेबर पेन का तो मुझे एक्सपीरियेंस है नहीं लेकिन जितने साड़े मेरे दोस्त वगड़ा जिनके रिसेंट्री डेलिवरी हुई है और दोनों मम्मी से सबके रिले मैं कल से स्टार्ट हो गया था था थाइस वगेरा और काप्स, फूट, सब में पेन हो रहा था साथ में सरदर्द हो रहा था तो मैं थोड़ा सा टेंशन में आगे थी कि पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है अचानक से तो फिर ममी दोनों ममी ही बोल रही है कि यह जो सीम्टम्स ह यह तो लेबर पर तेंड के तरह जाड़ा है लेकिन तूम नोटिस करो कि लोजरे आपरमिन में कोई पेंट नहीं था थोड़ा सा ख्रैंप जैसा था जो की अभी भी ह i. बट अगर वह लेबर पहन होता ना तО् वह नहीं है तो दोनों ममी और सौरव मिल के मुझे रात के त अब इतना जादा मुझे वीक फील होड़ी है कि मैं बता भी नहीं सकती हूँ तो देखते हैं अभी तो on the way है होस्पिटल जा रहे है पहले scan का appointment है तुम्हें भी खासी होगे क्या पहले scan का appointment है scan होगा उसके बाद आज doctor मतलब मेरे gynecologist ने बोला है चलते है तो चलते है फिर बाखी के अबडेट देते है होस्पिटल तो पॉच गये हैं लेकिन वही सेम इसू बैले पार्किंग के लिए है काफी लंबा क्यू तो अभी आम लोग बेट कर रहे हैं हमारे पहले धेर सारे कार अभी भी है पार्किंग के लिए जो कि पार्किंग फुल है सौरव ने तो इतने बार डाटे भी है ना उन लोगो मैनेजमेंट को कंप्लेंड भी किये है कि आपका इतना बड़ा हॉस्पिटल है लेकिन पार्किंग का फेसिलिटी जो है वो इतना कर आओना पड़ता है तो अपोसिट में ही केमफोर्ट मॉल भी है तो सौरव कभी-कभी यहां पर भी पार्क कर देता है देखिए आप लगों से बात करते करते काफी सारे गारी अल्रेडी चले गये हैं ओहो यहां पर पार्किंग फुल लगा दिया है क्या करना है फिर दिखत करते हैं तो अब हम लोग निकले हैं तो लिए क्योंकि दॉक्त तो यह लेट आने वाले हैं डॉक्त आएंगे राउंड वान ओक्लॉप तभी एक घंटा टाइब हमारे हाथ में तभी हम दोनों जा रहे हैं तो लॉट लॉंच करने के लिए अज बहुत ही सुबेश्वे ब् कि यह वाला मॉल में इससे पहले कभी आना नहीं हुआ था तो देखते हैं यहां पे क्या-क्या ओप्शन है तुम्हें इस चॉए मॉल्टा ते रग है तुम आए हो मैं इससे पहले कभी आई नहीं पहली बर आई हो यह रहा होस्पिटल और यह है मॉल लंच करने के बाद हम दुबारा चले गए थे दॉक्टर के पास और दॉक्टर कंसल्टेशन हो भी गया है आज जैसे मैं आप लोग को बताया कि तीन दॉक्टर के पास अपॉनमेंट था पहले तो स्कैन हुआ प्र रिपोर्ट करने के बाद अनस्थिया के दॉक्टर के पास भी मेरे गायनिक ने अनस्थिया के दॉक्टर के पास जाके सब कुछ जो होता है ना प्री अनस्थिटिक चेक अप तो वह सब कुछ भी हो गया उसके बाद पिर मेरे गायनिक के पास हम लोग गये और उनसे तो काफी सारे चीजे जाने के लिए मिला सुनने के लिए मिला और अभी फाइनली जा है खर सो यस डिलिवरी का देर तो मिल गया है लेकिन अभी डिस्क्लोज नहीं करेंगे थोड़े दिन बाद सस्पेंस रहने देते हैं इतना बता सकते हो कि और बिल्कुल भी टाइम नहीं है बिल्कुल भी नहीं बहुत जल्दी एक नया महमान आने वाला है बस कुछ घंटो लग रहा है सुनने में तो एवरिधिं इस डन और लंच में आज हम लोग खाये है वही थोड़ा नॉर्मल डाल चावल भी थाली काइंड अफ ले लिया था पहले सोचा था सौरा बोल रहा है तो पीजा अगेरा खाएगा लेकिन मैंने बोला है नहीं छोड़ दो लंच में थोड़ा सा दाल चावली खा लेते हैं सिंपल सा क्योंकि यहां पर गर्मी भी है और मेरा तबियत भी ख़ड़ा तो इतना कुछ खाने का मुझे मन भी नहीं होड़ा था तो सिंपल से थोड़ा दाल चावल खाके फिर गायनेक से मिलके सब कुछ हो गया है अभी जा रहे है मै तो एक-डम बेचान हूँ कि दोड़ों ममी घर पर है इतने दिन से क्या होता था था ना हम लोग Dad ática कटके घड़ जा के मेरे ममी को तो म collector ने कि अम बताती थी लेकिन म切्झा को यानी मेरे सास हुमा को हम लोग गारी से ही फोन करते था na Mama ंपापा को फोन करके घर बार पर तो पाप और निया कि ने आल्रेडी फोन खरके बता दिया है किए पापा भी सुवे से वेट कर रहे थे, बार बार बोल रहे थे कि दॉक्टर कि आप रहे है इंगा भाइजा बता ना ताइम पर डाइम पर बता के लिए चुट्टी ले रही है तो बहुत जादा एक्साइड़ हूँ टेट मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोगों को बता ही दूबट नहीं तो अप लोगों को भी सस्पेंस में रखते हैं सर्प्राइस देंगे तो चली अभी जाड़े है घर और मेरा गले का हालत बहुत जादा खराबे कला एक तम बैठ गया है मेरा बात करने में इतना तिक्कत हो रहा है ना घर जाओंगी कल तो पूरा रात सो नहीं पाई तो अभी फ्रेश वेश होके थोड़ी सी मैं नींद लूँगी पहले शाम तक अभी टाइम क्या होड़ी है दूपैर के तीन तो घर जाते जाते सारे तीन तो हो ही जाएगा ग्रेश चेंज कर गया थोरी दर के लिए मैं सो जाओंगी ममी को देखिए यहां पे अभी क्या कर रही है आलमारी से ट्रॉली बैग निकाली है ममी ने और अभी यहां पे हमारे जुनियर के लिए सारे बंदोबस चल रहा है की को ट्रॉमाग तो बालो हमारे ट्रॉली अच्छे हो सेलाई करें तो आमारे नाती के गीप्ट करें चेंज और नाती बेबे अच्छे ममी की एक दोस्त है तो वह सिलाई वागेरा का काम करती है वह आंटी इसलिए हमारे होने घ बेबी है उसके लिए है ठेर सारे यह पर सामान भेज़े हैं अपने हातों से बनागे इसको अम लोग बिंगॉली में बोलते है को उसी जरहता है उसका यहां पनी हातों थारे ब अच्ता है थारे बना के बेज़े है देखिए कितने सारा श्रा Compared कर देर सारे कलर करnet साइज इस में डिफ टीहि और टीह कर दी है क्योंकि इन सारे चीजह को भूफ करना है बिना वह्ट किया तो यूज न ही कर सकते और यहां पर इस जो कलरिंग रैक है यह भी मुमी नबालेश कर दिया है घर साफ को अधरी कर दो सब करbelsा करा आया कêu przep कि पिलो भी है और साथ में दो साइट पिलो भी है तो सब कुछ ममी वेस्बेंग उसे बनवा के लेके आये थी बौत दिन पहले लेकिन ये ब्लॉग में मैंने कुछ भी शेर नी किया था क्योंकि आलमारी में ही रखा हुआ था आथ जब सब कुछ निकली रहा है क्योंकि सब वाज भी करना है, धूप में भी डालना है, तो सोचा क्यों ना भी आप लोगों से शेर करूँ। सच में उस आंटी को मेनी मेनी थैंक्स। यह आप इतना पैसा देने के बावजूद भी यह सारे होमली चीजे मिलना मुश्किल है। घर आके नहां दोके अभी फ्रेश हो गई हूँ और अभी लूँगी थोड़ी सी रेस्ट। तो यह जो नाइटी देखिए मैंने पैनी है ना तो यह मैंने कॉंबो में ओडर किया था मीशो से ही बहुत ही अच्छी डील में मुझे मिली थी लेकिन मुझे क्वालिटी का पता नहीं था कि कि इतना की अच्छा क्वालिटी का यह आएगा। तो ऐसे दो मैने वचेश की है हैं एक रैट के साथurstải तो नहीं आच्छी बेवि पिंग का इंड OFF हें बेबी पिंग के साथ वाइलेट कलर का अ कॉंबिनेशन है और एक मेरा नाइटी है वाइलेट कलर यानी स इस कलर अर तो ०ोनों बहुत ही सुन्दर है प्रिंड भी काफ तो यहां पर सामने बटन है तो अगर आप चाहो तो मतलब यह ब्रेस पीडिंग नर्सिंग बगरा के लिए बहुत जादा इसी हो जाता है तो जैसे कि आप लोग को पता ही है कि मुझे एकदम नए चीजे पहनना फोड़ा सां कमफटबल लगता है वह भी घर के कपड़े तो म सब कुछ लेके मुझे बहुत ही कमफटबल घर पर रहना है जिसवादे से मैंने पहले से ही वास्ट वगरा करके इसको पहनना स्टार्ट कर दिया है ताकि होस्पिटल से चुट्टी होके जब मैं घर आ जाओंगी उस टाइम पर कमफटबल ही मैं यह सारे पहन सको और जैसी तो इतना कम प्राइज में मुझे मिली है बट हाँ क्वालिटी काफी अच्छी है गुड इविनिंग एवरिवान साम के टाइम पर पती के हाथ का गर्म गरम अद्रक वली चाय साथ में बिस्किट भी है है बिस्कित ने वो आज का साम एकदम जबरदस थे अभी तीवी अच्छा और वहां पर बस एक दो दिन में पी सकती हूं सौरव अभी कर रहा है घर का कुस छोटा मोटा काम वैसे मैं ही कर रही थी लेकिन अभी मुझे थोड़ा सा तबीत खरब सा फील हो रहा है तो साव यहां पर बेड़ लगाना यह सब कुछ वही अभी करके मुझे थो को और बताना ही नहीं हुआ कि डॉक्टर ने क्या बोला है अक्चली रिपोर्ट वगेरा स्कैन का सब कुछ एकदम बढ़िया है तो डॉक्टर के तरफ से तो एकदम ग्रीन सिगनल है कि बेबी एकदम हेल्दी है वेट वगेरा सब कुछ एकदम प्रॉपर है 38 वीक्स में ज करना है कि नॉर्मल डिलिवरी करना है क्या करना है तो उस बारे में अभी थोड़ा सा हम लोग सोच रहे हैं तो देखते हैं और मेरे मेरे माइंड में मैंने एक चीज को तो अल्रेडी ठान लिया है तो आप लोग को अभी डिस्क्लोज नहीं करते हैं देखते हैं थोड़ा प्राइम के उपर छोड देते हैं, जो नसीब में होगा, उसी साब से ही हम लोग चलेंगे, जो है बेसिकली नसीब में उसी साब से ही सारे चीज एक्जिक्यूट होगा, अगर मैं चाहूंगी भी कि नहीं मुझे नॉर्मल डिलिवरी चाहिए, अगर मेरे नसीब में नहीं लेकिन हा, डॉक्टर ने बोला है, कि सबकुच एकदम बढ़िया है, सही है, तो देखते हैं, अभी बस थोड़ा सा ही और वक्त बच्छा है, तो देखते हैं कैसा क्या हो रहा है, चीजे, किस तरफ अपना मोर ले रही है, उसी साब से आप लोगों को धिरे-धिरे सब आप प्रेश ब्लोग के साथ आप लोग के सामने हाजीर हो जाएंगे, तिल देन, दो लाइक, कमेंट, शेर और सब्सक्राइब तो मैं चैनल, बाइबाई, गुटनाइट, टेक केर